आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Match the following column. Column one में दिए हैं एनिमल एंड हमें उन्हें मैच करना है उनके रेस्पिरेटरी ऑर्गन से कि किस ऑर्गन के थ्रू वो अपना रेस्पिरेशन प्रोसेस करते हैं। सबसे पहला आता है अर्थवॉर्म। अर्थवॉर्म अर्थवॉर्म जो है रेस्पिरेशन करते हैं with the help of their skin, skin की मदद से। इनकी जो स्किन होती है वो मॉइस्ट होती है। मॉइस्ट क्यों होती है? ताकि जो गैसियस एक्सचेंज है, गैसियस एक्सचेंज है वो अच्छे से हो पाए, इसलिए इनकी स्किन जो होती है हमेशा मॉइस्ट होती है। इनकी मॉइस्ट स्किन को और क्या बोला जाता है? मॉइस्ट क्यूटिकल भी बोला जाता है, मॉइस्ट क्यूटिकल। तो अर्थवॉर्म मैच हो जाएगा ए के साथ, मॉइस्ट क्यूटिकल के साथ। नेक्स्ट आता है स्पाइडर्स। स्पाइडर्स स्पाइडर्स जो होते हैं इनमें जो रेस्पिरेशन है वो नैरो ट्यूब्स के थ्रू होता है, नैरो ट्यूब्स के थ्रू होता है। और इन नैरो ट्यूब्स का जो पूरा का पूरा नेटवर्क होता है, इस नेटवर्क को बोला जाता है बुक लंग्स, बुक लंग्स। तो यहाँ पे स्पाइडर मैच हो जाएगा बुक लंग्स के साथ। नेक्स्ट इज फिशेस। फिशेस तो सभी को पता है गिल्स के थ्रू रिस्पायर करती हैं। फिशेस का जो ऑर्गन होता है, रेस्पिरेटरी ऑर्गन, वो होता है गिल्स। गिल्स कहाँ पे प्रेजेंट होते हैं? ये हेड के पास होते हैं फिशेस के। और फिशेस की जो गिल्स होते हैं इनमें प्रेजेंट होती है कैपिलरीज। जब फिशेस जो है पानी इनहेल करती हैं, पानी के पानी के थ्रू जो ऑक्सीजन आता है वो ये कैपिलरीज कैच कर लेती हैं। तो कैपिलरीज किस में हेल्प करती हैं? गैसियस एक्सचेंज में यहाँ पे हेल्प करती हैं, गैसियस एक्सचेंज में हेल्प करती हैं। बट जो ऑर्गन होता है उसको हम बोलते हैं गिल्स। नेक्स्ट आता है बर्ड्स या फिर रेप्टाइल्स। बर्ड्स और रेप्टाइल्स, बर्ड्स एंड रेप्टाइल्स जो होते हैं ये लंग्स के थ्रू परफॉर्म करते हैं रेस्पिरेशन। इनके लंग्स को स्टैटिक लंग्स भी बोला जाता है, स्टैटिक लंग्स भी बोला जाता है। ऐसा इसलिए बोला जाता है क्योंकि इनके लंग्स में जो direction of flow of air जो होता है वो होता है unidirectional, unidirectional flow of air, flow of air, एक ही डायरेक्शन में एयर फ्लो करती है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जो इनके, क्योंकि कंटिन्यूसली फ्लाइट लेते हैं बर्ड्स जो होते हैं, तो इनको क्या चाहिए होता है, इनको जो ऑक्सीजन चाहिए होता है वो हाई अमाउंट में चाहिए होता है। तो यूनी डायरेक्शनल फ्लो होता है अगर एयर का, तो ऑक्सीजन रिच ब्लड होता है इनका, ऑक्सीजन रिच ब्लड होता है जिनसे इनको कंटिन्यूसली एनर्जी मिलती है फ्लाइट लेने के लिए। तो बर्ड एंड रेप्टाइल मैच हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री लंग्स के साथ, दैट इज डी।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।